नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज का ये वीडियो मेरे एक फॉलोअर हैं, उन्होंने मुझे मेल भी किया, व्हाट्सएप भी किया और अबू धाबी में रहते हैं वो। <clears throat> उन्होंने मुझसे जानना चाहा है कि पहले तो उन्होंने एक सवाल किया कि क्या ये जो Iran का जो प्रॉब्लम है ये विकराल रूप धारण करेगी और हम इंडियंस को क्या करना चाहिए, ख़ासतौर से जो गल्फ़ कंट्रीज़ में है। बहुत अच्छा सवाल है और मेरा ये मानना रहा है कि पहले भी मैंने बोला है कि जो मुस्लिम कंट्रीज़ होंगी वो बहुत थ्रेट में आएंगी और इस्लामिक स्टेट जितने भी हैं उनको बहुत बड़ा डेंजर रहेगा, ख़ासतौर से 2025 से लेके 2028 के बीच में। और यहाँ पे दरअसल जो धर्म की लड़ाई है ये एक विकराल रूप धारण करेगी। हालांकि मैं इन सब चीज़ों का हमेशा विरोधी रहा हूँ, क्योंकि मैं इन सब चक्करों में ज़्यादा पड़ता नहीं हूँ और मेरे लिए मानव जीवन जो रहा है वो बहुत इम्पोर्टेंट रहा है। मनुष्य का जीवन जो मिलता है कि, कि अपने प्रारब्ध को ठीक करना, अपने प्रारब्ध को समझना, जिसके लिए जन्म होता है। हम लोग मनुष्य योनि में क्या करते हैं, पावर को एंजॉय करते हैं, ग्लैमरस लाइफ को एंजॉय करते हैं, पैसे के पीछे रहते हैं, माया मोह के पीछे पड़े रहते हैं और हम और ये सब करते करते हमारे जाने का वक्त आ जाता है और हम सब कुछ यहीं छोड़ के और अलविदा कर जाते हैं। जबकि यही ये गलती है कि मनुष्य का जो योनि होता है वो इसलिए होता है कि पीछे जो कुछ भी आपने किया है उसको आप समझिए थ्रू मेडिटेशन, और आगे जो है आपको एक अच्छा जीवन जी के आगे की रास्ते को साफ करना है, इसलिए मनुष्य का योनि मिलता है। और मैं अपने फॉलोअर्स को बोलता हूँ, चाहे वो किसी भी धार्मिक हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो क्रिश्चियंस हो, किसी भी धार्मिक हो, आप भगवत गीता का पाठ कीजिए। भगवत गीता में कृष्ण और अर्जुन का जो संवाद है उनको समझिए। आजकल हर भाषा में है, आप इसको समझेंगे तो बहुत कुछ जीवन के रहस्य को समझ सकते हैं। और जैसे मैंने, मैं अक्सर बोलता हूँ, मैंने कुरान पढ़ा हुआ है, मैंने हदीस पढ़ी हुई है, मैंने बाइबिल पढ़ा हुआ है। मेरी लाइब्रेरी में सब सब प्रकार की किताबें हैं और मैं सबको पढ़ता हूँ और समझने की कोशिश करता हूँ कि ये जितने भी मैन मेड रिलीजन रहे हैं, ये रिलीजन में जो थोपा गया है उसको थोपने का क्या असर हुआ है पूरे हमारी पृथ्वी पे, पूरे संसार पे, जिसको हम भोग रहे हैं। और आज हम एक विनाश लीला के ढेर में बैठे हुए हैं।
तो मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि वो अपना ध्यान रखें, क्योंकि ये विकराल रूप तो धारण करेगा और लेकिन अभी थोड़ा सा वक्त है, लेकिन फिर भी अपनी सेफ्टी का ध्यान रखें। और ये तेल की लड़ाई है और इसमें जो विश्व की ताकतें हैं उनके लिए एक, एक मनुष्य की जान कोई मायने नहीं रखती है। बहुत से फॉलोअर मुझसे पूछते हैं कि बम कब गिरेगा, वो उसको एंजॉय करना चाहते हैं। तो मृत्यु जब आएगी तो आपको एंजॉय करने का भी वक्त नहीं मिलेगा। और इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि निगेटिव चीज़ें ना सोचें, हमेशा पॉजिटिव सोचेंगे, अच्छी बातें सोचेंगे तो अच्छा ज्ञान आपको मिलेगा। इन्होंने दूसरा सवाल मुझसे ये किया है, उन्होंने मुझे अपने एक पुराने वीडियो को, मतलब मेरा कोई वीडियो है उसके लिंक भी भेजी है, जिसमें कहा था कि भारत का, भारत में चुनाव शायद Postponed हो सकते हैं या बीच में रुक जाएं। तो ये जानना चाहते हैं कि क्या चुनाव रुक सकते हैं। इसके लिए मैंने इनके सवाल का जवाब देने के लिए मैंने भारत की कुंडली देखी और बीजेपी की कुंडली देखी, और इस समय जो सबसे एग्रेसिव कुंडली है वो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कुंडली है। वो बहुत एग्रेसिव रूप से वो इस समय दौरे कर रहे हैं और भाषणबाजी हो रही है। तो देखिए, मोदी जी की कुंडली देखें तो मंगल की महादशा में शनि का अंतर है, और मंगल में जब शनि कनेक्ट होता है तो, और जो ट्रांजिट है वो ट्रांजिट जो है वो बहुत ज़्यादा मोदी जी के फेवर में नहीं है। और मैंने 2014 में मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने, 2019 में मुझे याद है मैं टाइम्स ऑफ इंडिया के वार रूम में था जहाँ पे हमारे एडिटोरियल बैठे हुए थे। उस समय सब लोग कहते थे कि बीजेपी 150 सीटें नहीं आएंगी, और उस समय मैंने कहा था 300 से ऊपर सीटें आएंगी। इस बार मैं 300 सीटें नहीं दे रहा हूँ, और इसका क्रेडिट जो है मैं astrologically मोदी जी की कुंडली को यदि मैं देखूं, बीजेपी की कुंडली को मैं देखूं, तो मैंने बहुत पहले बताया था कि बीजेपी अब क्राइसिस में जा रही है और मोदी जी अकेले चुनाव की नैया को पार नहीं लगा पाएंगे। मेरे बहुत से मित्र हैं जो मेरे वेल विशर्स हैं, ब्यूरोक्रेसी में भी हैं, पॉलिटिक्स में भी है, इवन बीजेपी में भी हैं, हर पार्टी में मित्र हैं। तो उन्होंने मुझे वीडियो निकालने के लिए रोका था कि आप वीडियो मत दीजिएगा आचार्य जी, क्योंकि ठीक नहीं है। तो मैंने इसको रोक दिया था। लेकिन आज वो लोग मुझसे कहते हैं कि आपने आज से छः महीने पहले जो बात बोली थी वो बातें आपकी सही हैं, सही निकली। सुप्रीम कोर्ट के जितने भी अभी जजमेंट रहे हैं, जो गाइडलाइंस रही हैं, वो सरकार के ख़िलाफ़ रही हैं। और ख़ास तौर से जो एसबीआई और जो इलेक्ट्रिकल बॉन्ड को लेके आई, जो लोगों को पता चला, अभी बहुत लोगों को पता नहीं है ग्रास रूट में, क्योंकि मीडिया उसको कवरेज नहीं दे रहा है। <clears throat> मीडिया, मैं खुद मीडिया में रहा हूँ तो मैं समझ सकता हूँ कि क्या क्या कारण हो सकते हैं।
लेकिन दो अंतर हैं यहाँ पे कि पैसा लेने का तरीका जो है ना वो बदल गया है आजकल, और पार्टियाँ जो पहले डायरेक्ट चंदा लेती थी वो आजकल इनडायरेक्ट लेती हैं। और अब जब कि सुप्रीम कोर्ट ने एक गाइडलाइंस इशू की हुई है कि आपको बताना पड़ेगा कि कौन कितना पैसा दे रहा है, और अब तो मीडिया में काफ़ी कुछ आ चुका है, तो ये एक बहुत ही चिंताजनक विषय है। मैं कभी मैं किसी भी पार्टी को इसमें दोष नहीं दूंगा, क्योंकि मैंने अक्सर बोला है कि भ्रष्टाचार का जो मुद्दा रहा है ये मुद्दा बहुत हमारे हमारे ब्लड में, हमारे जीन्स में है। किसी भी पार्टी को दोष देना ठीक नहीं होगा। और ये जानना चाहते हैं कि क्या चुनाव Postponed हो सकते हैं, और उन्होंने मेरा ही एक वीडियो मुझे भेजा है। बिल्कुल भाई, मैं अभी भी इस चीज़ को लेके चल रहा हूँ कि कभी भी चुनाव को बीच में रोका जा सकता है यदि ये गल्फ़ में वॉर बढ़ी, और इसका असर भारत में भी पड़ेगा, क्योंकि हमारी जो पूरी इकोनॉमी है वो तेल पे है, और यदि आपके पास तेल नहीं है तो महंगाई बढ़ जाएगी। वैसे ही भी हम लोग जूझ रहे हैं महंगाई की मार से, बेरोज़गारी की मार से, तो यदि ये एक मार आ गई तो नेचुरली भारत पे एक बहुत बड़ा लोड पड़ेगा, ख़ासतौर से मिडिल क्लास पे, क्योंकि पिसता जो है वो मिडिल क्लास है, और जब मिडिल क्लास पिसता है तो उसमें मैं समझ सकता हूँ कि क्या हालत होती है लोगों की। मेरे एक फॉलोअर्स और हैं, वो मुझसे जानना चाहते हैं कि आप astrology कम एडवाइस ज़्यादा देते हैं। तो astrology करता हूँ भाई, और हर आदमी को कहने का हक है और हर आदमी को सवाल करने का हक है। मेरी astrology चाहे बीजेपी की पार्टी की सरकार रही हो चाहे कांग्रेस की रही हो, सवाल हमेशा पूछे जाएंगे क्योंकि प्रजातंत्र है। और मेरी जो वाणी रही है वो वो अशुद्ध नहीं रही है। मैं बहुत ही धर्मनिरपेक्ष और सॉफ्ट भाषा का इस्तेमाल करके लोगों से पूछता हूँ और लोगों को बताता हूँ। तो यदि वॉर हुई और आगे बढ़ा तो हो सकता है कि मोदी जी पंद्रह मई के पहले पहले कुछ ऐसा कर दे कि चुनाव को होल्ड कर दें, लेकिन स्थितियाँ जो हैं वो धीरे धीरे कंट्रोल में नहीं है। चुनाव जैसा कोई लग ही नहीं रहा है। मैंने इतने चुनाव देखे हैं, एक माहौल होता था, अभी इस समय कोई माहौल नहीं है और कैंडिडेट पार्टियों को ढूंढने से नहीं मिल रहे हैं। ना बीजेपी को अच्छे कैंडिडेट मिल पा रहे हैं, ना कांग्रेस को अच्छे कैंडिडेट मिल रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी एक बहुत बड़ी समस्या है। तो भाई आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि यदि वॉर जैसी स्थिति बढ़ी तो हो सकता है कि सरकार जो है छः महीने के लिए पावर है कैबिनेट को, फिर उसको पार्लियामेंट से आप पास करा सकते हैं, क्योंकि पार्लियामेंट अभी डिसॉल्व नहीं है। ये चुनाव में हम जा रहे हैं, लेकिन जो जो पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं उनकी मेंबरशिप अभी डिसॉल्व नहीं हुई है, तो कभी भी इमरजेंसी में कुछ भी किया जा सकता है। यदि सरकार चाहेगी, यदि उनको ऐसा लगेगा कि कुछ समस्याएं हो सकती हैं तो वो करेंगे, कर सकते हैं, उनको हक है करने का और पावर है। लेकिन मेरे हिसाब से आज की आज की एंगल से मैं आज अप्रैल में मिड में बैठा हुआ हूँ, तो मुझे अभी तो ऐसा नहीं लगता कि सरकार चुनाव कैंसिल करेगी या पोस्टपोन करेगी, क्योंकि तब स्थितियाँ और ख़राब हो जाएंगी बीजेपी की। तो ये दो चीज़ें मैंने बोली हैं, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ना होने के चांसेस कम है। मतलब ये कि चुनाव टाइम से चलते चलेंगे। मैंने अभी पूरी एक एक डेट की कैलकुलेशन करी है और अभी आपको मैंने इशारा किया है कि मैजिक फिगर से बहुत दूर है। तो अभी की जो स्थिति है, अभी जो नौ अभी जो गल्फ़ कंट्री में जो हालात चल रहे हैं, Iran और इसराइल का, इसराइल और गाजा पट्टी में जो हो रहा है, यूक्रेन, इसका असर चूँकि ऑयल पे है और ऑयल पे हम डिपेंडेंट हैं, तो बीजेपी और मोदी जी मोदी जी भी चाहेंगे कि यदि स्थिति ख़राब होती है तो चुनाव को पोस्टपोन किया जाए। और मेरी जहाँ तक कैलकुलेशन है कि आज की डेट में जो बीजेपी है, बीजेपी की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। और इवन जो पार्लियामेंट का जो सिनारियो आ रहा है निकल के, वो सिनारियो जो है ना, वो बहुत ही हम ऐसा लग रहा है कि हम 20 साल पीछे जा रहे हैं। जो एक मेजॉरिटी आई थी 14 में, 2019 में, वैसी पार्लियामेंट हमको नहीं दिख रही है और एक हंग पार्लियामेंट की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। नंबर जो होंगे वो आपको हम बाद में बताएंगे एक या दो दिन में। नमस्कार।